नमकीन गोश्त से बनाते हैं आज Shahi White Mutton Pulao की रेसिपी। ये रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले हमें नमकीन गोश्त को तैयार कर लेना है। इसके लिए मैं ले रही हूँ आधा किलो Mutton. प्रेशर कुकर में इसे बना लेंगे। खड़े मसालों में इसमें डालेंगे लौंग छः से सात है, दो है तेज़पत्ता, हरी इलायची लेंगे तीन, दो है काली बड़ी इलायची, हरी इलायची और काली बड़ी इलायची को खोल कर डालेंगे। दालचीनी का दो इंच का टुकड़ा है, जायफल का छोटा सा एक पीस ले लेते हैं और एक पूरी ये जावित्री ले लेंगे। खड़े मसालों के साथ ही डालेंगे तीन हरी मिर्च, एक मीडियम साइज की प्याज है पतले स्लाइसेस में कटी हुई, इसे डाल देते हैं। एक बड़ा चम्मच भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल लेंगे। नमक Mutton के हिसाब का डाल लेते हैं और इसमें पानी डाल लेंगे दो कप। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाकर Mutton को पका लेंगे तीस से पैंतीस मिनट तक, या फिर आप इसे पाँच से छः सीटी आने तक मीडियम फ्लेम पर पका सकते हैं। Mutton अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए इसके बाद ढक्कन हटा लेंगे। अब ये Mutton को इस यखनी में से निकाल कर हटा लेते हैं और यखनी को छान कर इसे अलग कर लेंगे। तो Mutton और यखनी रेडी है। अब शाही पुलाव बनाने की तैयारी करते हैं। इसके लिए लेंगे एक चौथाई कप तेल, इसमें भी कुछ खड़े मसाले डालेंगे। दो है स्टार फूल, छः से सात है हरी इलायची, पाँच से छः है लौंग और दालचीनी का दो छोटा टुकड़ा ले लेते हैं। ये खड़े मसाले डालने के बाद एक मीडियम साइज की प्याज को पतले स्लाइसेस में काट कर डाल लेंगे। प्याज को हमें ज़्यादा नहीं फ्राई करना है क्योंकि पुलाव का कलर हमें वाइट रखना है। तो ये पकाते हुए हल्की सी गुलाबी हो जाए तब तक हम इसे फ्राई कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन के पेस्ट को करीब आधे मिनट के लिए चलाते हुए पका लेते हैं। अदरक लहसुन का कच्चापन चला जाए इसके बाद हम इसमें Mutton डाल देंगे। Mutton को अब हाई फ्लेम पर सारी चीज़ों के साथ अच्छी तरह से भून लेना है। करीब दो से तीन मिनट के लिए Mutton को अच्छी तरह से भून लेंगे। इसके बाद फ्लेम को एकदम लो कर लेंगे और फेंटा हुआ दही डाल देते हैं इसमें। ये आधा कप दही है। दही डालने के बाद एकदम लो फ्लेम पर ही दही को अच्छी तरह से Mutton के साथ मिक्स कर लेंगे। दही अच्छी तरह से जब Mutton के साथ मिक्स हो जाए फ्लेम को मीडियम कर लेंगे और तेल सेपरेट होने तक दही के साथ Mutton को चलाते हुए पका लेना है। तेल जैसे ही सेपरेट होने लगे Mutton से हमें इसमें डाल देना है पाँच से छः हरी मिर्च बारीक चॉप की हुई। एक बड़ा चम्मच भरकर डालेंगे कुटी हुई काली मिर्च, एक चम्मच भरकर डालेंगे ज़ीरा और आधा चम्मच डालेंगे सौंफ। फिर से सारी चीज़ों को चलाते हुए मिक्स कर लेना है और फिर से इसे भून लेते हैं बस दो मिनट के लिए। Mutton अच्छी तरह से मसालों के साथ भुन जाए इसके बाद हम इसमें यखनी डाल देंगे। यखनी और पानी मिलाकर करीब चार कप डाल लेते हैं।
हाई फ्लेम पर इसे पका लेते हैं। यखनी में अच्छा सा बॉईल आ जाए, इसके बाद हम इसमें डाल देंगे आधा किलो चावल। ये करीब ढाई कप चावल है जिसे मैंने आधे घंटे के लिए भिगोकर वॉश कर लिया है। इसका सारा पानी ड्रेन करके इसमें डाल देते हैं। नमक चावलों के हिसाब का डाल देंगे। हल्के हाथों से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। जब पानी और चावल का लेवल आप देखें कि एक जैसा होने लगा है, तब हम इसमें फ्रेश क्रीम डालेंगे। आप चाहें तो घर के दूध की मलाई को फेंट कर भी डाल सकते हैं। तो ये फ्रेश क्रीम मैं ले रही हूँ करीब एक चौथाई कप। फ्रेश क्रीम से पुलाव क्रीमी और रिच बनेगा और एकदम वाइट बनकर तैयार होगा। एक चम्मच डाल देंगे केवड़ा वाटर। अब हल्के हाथों से फ्रेश क्रीम को चावलों के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। सारी चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स हो जाए, इसके बाद ढक्कन लगा देंगे और अब पुलाव को दम पर पकने के लिए रख देंगे एकदम लो फ्लेम पर 15 से 20 मिनट के लिए। ढक्कन हटा लेंगे। पुलाव अच्छी तरह से पक चुका है। बस अब चम्मच को नीचे से ऊपर चलाते हुए एक बार पुलाव को मिक्स कर लेंगे। जैसे ही ये मिक्स हो जाए, बस ये हमारा Shahi White Mutton Pulao सर्व करने के लिए रेडी है। आप इसे दही वाले रायते के साथ, कचूमर या फिर चटनी के साथ सर्व कर लीजिए।